दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे बुक की जो कि आपको NEET EXAM में श्योर सिलेक्शन दिलाते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बुक के साथ साथ ऐसे टेक्निक के बारे में भी बताऊंगा कि जिससे आप आसानी से NEET EXAM को क्रैक कर पाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए हमारा वीडियो पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा। तो यदि हम बात करें NEET EXAM से जुड़े हुए बुक की, तो ढेर सारे बुक हम खरीद लेते हैं, लेकिन अपने आप से पूछिए कि आप कितने बुक को पढ़ पाते हो और कितना टॉपिक कवर कर पाते हो। इतना सब कुछ पढ़ने के बाद भी आपके एनसीईआरटी बुक कंप्लीट नहीं हो पाते। तो आइए मैं आपको आज ऐसा टेक्निक बताता हूँ जिससे आप NEET EXAM की तैयारी आसानी से कर सकते हैं और NEET EXAM को क्रैक कर सकते हैं। यदि आपके ट्वेल्थ बोर्ड एग्ज़ाम के बाद देखा जाए तो आपके पास लगभग चार से पाँच महीने बचते हैं NEET EXAM की तैयारी के लिए। अब आपके दिमाग में चलता है कि आप तैयारी कैसे करें, आप कौन सी बुक पढ़ें, कहाँ से स्टार्टिंग करें, ये सभी डाउट आपके दिमाग में चलते हैं और आप कंफ्यूज रहते हैं, जिसके कारण आप तैयारी अच्छे से नहीं कर पाते। तो मैं आपको बता दूं, don't study a lot of things extra, यानी कि आपको एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। यदि बात करूं मैं NEET EXAM से रिलेटेड बायोलॉजी और केमिस्ट्री की, तो आपके लिए सबसे बेस्ट बुक है एनसीईआरटी बुक। यदि नीट बायोलॉजी की बात करें तो आप एनसीईआरटी बुक को अच्छे से पढ़ के लगभग 300 नंबर पा सकते हैं। आप एनसीईआरटी बुक की एवरी सिंगल लाइन को, उसके पर्टिकुलर एग्जाम्पल को और उसके डायग्राम को अच्छे से पढ़कर बायोलॉजी के सेक्शन में बहुत अच्छे नंबर को कवर कर सकते हैं। That's means NCERT should be your priority. NCERT book अच्छे से पढ़ने के बाद, अपने बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करने के बाद, अब टाइम है आपको प्रैक्टिस करने की। तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप ढेर सारे एमसीक्यू सॉल्व कीजिए और इसके लिए सबसे अच्छा बुक है NCERT at your finger tips. आप बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स के लिए आप इस बुक को देख सकते हैं। तो इस बुक में आपको एनसीईआरटी से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं थ्योरी वाइज उसके स्नैपशॉट दिए हुए हैं। बहुत ही अच्छी बुक है, आप इससे तैयारी कर सकते हैं। और इस बुक की क्वालिटी ये भी है कि इसमें एनसीईआरटी के अलावा जो साइड बुक है उनसे जुड़े हुए भी कंटेंट इसमें इंक्लूड किए गए हैं। वही बात करें हम फिजिक्स की, तो हर चैप्टर से जुड़े हुए जितने भी फार्मूला है इस बुक में चैप्टर वाइज इंक्लूड किए गए हैं। इसके अलावा चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, चाहे बायो हो, हर एक चैप्टर से जुड़े हुए हंड्रेड प्लस एमसीक्यू इंक्लूड किया गया है, जिससे आप आसानी से अपने प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इस बुक की सबसे अच्छी क्वालिटी है कि इसमें हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल दिए गए हैं, जिसके कारण आप एग्ज़ाम में आने वाले जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है आप उनकी तैयारी आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी के एग्जाम्पल, उसके प्रॉब्लम और हर एक प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करते हुए इसमें आपको प्रैक्टिस सेट और प्रैक्टिस पेपर देखने को मिलेंगे और बायोलॉजी में डायग्राम के थ्रू पूछे जाने वाले क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये बुक एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए सबसे बेस्ट बुक है। एमसीक्यू सॉल्व करने के बाद अब बारी आती है कि आप प्रैक्टिस करिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको बहुत ज़्यादा पुराने क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। आप लगभग 15 ईयर प्रीवियस ईयर के पेपर को सॉल्व करिए, ये आपके लिए सफिशियंट होंगे, क्योंकि आप इससे पहले के पेपर को सॉल्व करते हैं तो अब के पैटर्न और पहले के पैटर्न में अंतर है। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से यही है कि आप 15 ईयर से पुराने जो ओल्ड पेपर हैं प्रीवियस ईयर के, उन्हें सॉल्व मत कीजिए, क्योंकि उनको सॉल्व करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप उस क्वेश्चन पेपर को देखेंगे भी तो उसमें क्वेश्चन बहुत ही सिंपल टाइप के हैं जिसे आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आप रिसेंटली जो 15 ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनको सॉल्व कीजिए। तो आइए मैं आपको NEET EXAM से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट बुक के नेम बता देता हूँ, जिससे आप NEET EXAM की तैयारी अच्छे से और प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। तो यदि हम बात करें बायोलॉजी की तो सबसे इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी बायोलॉजी बुक। इसके अलावा आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और एमटीजी फिंगर टिप्स बुक यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, आप किसी भी NEET EXAM की तैयारी करने वाले स्टूडेंट से मिलिए और उनसे पूछिए कि जो नीट में बायोलॉजी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किससे अधिक पूछे जाते हैं, तो वो आपको कंफर्म बताएगा कि बायोलॉजी के मैक्सिमम जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी बुक से बनते हैं। तो आप एनसीईआरटी बुक को अच्छे से लाइन बाय लाइन पढ़िए और उसको 3 से 4 बार रिवाइज़ कीजिए और कंफर्म है कि आपके NEET EXAM में बायोलॉजी सेक्शन से आप बहुत ही अच्छे नंबर कवर कर सकते हैं। तो सबसे पहले एनसीईआरटी बायोलॉजी, उसके बाद एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और फिर एमटीजी फिंगर टिप्स। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं केमिस्ट्री की। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया था कि आप एनसीईआरटी बुक को प्रेफरेंस दीजिए। इसके बाद है NCERT NEET exemplar, MTG finger tips. अब फिजिकल केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए हमें सेपरेट बुक पढ़ने हैं। तो फिजिकल केमिस्ट्री के लिए आती है एन अवस्थी यानी कि नरेंद्र अवस्थी की बुक, और इसके अलावा एम एस चौहान की आती है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बुक। ये बेस्ट बुक है आपकी NEET EXAM की तैयारी के लिए। और यदि बात करें हम फिजिकल केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो कि एन अवस्थी और एम एस चौहान की है, तो इसके रेट भी काफ़ी जेन्युइन है, हाई रेट नहीं है। आपको लगभग 400 से 500 के रेट में आपको मार्केट में ये बुक मिल जाएंगे। तो बुक के रेट 500 के नीचे ही हैं, 500 के ज़्यादा नहीं है। तो आप बुक को चाहे ऑफलाइन मोड में या फिर ऑनलाइन मोड में परचेस कर सकते हैं। आप इन बुक को ज़रूर देखिए, ठीक है, और अपनी तैयारी केमिस्ट्री से रिलेटेड इससे करते रहिए। आइए चलते हैं अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट की ओर, जो कि है फिजिक्स। तो सबसे पहले आप प्रेफरेंस दीजिए अपने नोट्स पे। आप फिजिक्स से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं चैप्टर वाइज, उनके लिए आप अपने नोट्स बनाइए और हर एक डेरिवेशन और न्यूमेरिकल को सॉल्व कीजिए। और सबसे अच्छा है आप एनसीईआरटी बुक को कवर कीजिए। इसके अलावा जैसा कि आपने बायोलॉजी और केमिस्ट्री में एनसीईआरटी एग्जाम्पलर यूज़ किया है, उसी तरह फिजिक्स में भी आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर यूज़ कीजिए। इसके अलावा एक बुक और है यूनिवर्सल फिजिक्स, आप इसको भी एक बार देख सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है आपके नीट फिजिक्स की तैयारी के लिए। और जैसा कि मैंने बताया है एम टी जी फिंगर टिप्स आपके बायो, केमिस्ट्री और फिजिक्स तीनों के लिए एकदम फाड़ू बुक है। तो इतने बुक अगर आपके पास हैं तो आपकी तैयारी अच्छे से हो सकती है। और यदि आपके दिमाग में चल रहे हैं कि और भी बुक होनी चाहिए, तो बुक रखना ही बहादुरी नहीं है, तैयारी करनी बहादुरी है, क्योंकि हम ढेर सारे बुक रखते हैं, बहुत सारे टॉपिक पढ़ते हैं और बहुत ही कंफ्यूज होते हैं। तो कम से कम बुक रखिए, हर एक टॉपिक को अच्छे से पढ़िए और अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। तो मेरे द्वारा बताए गए जितने भी पॉइंट हैं, अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो मैं कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूं कि आप 650 प्लस नंबर NEET EXAM में कवर कर सकते हो। यहाँ पर आपको मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप NEET EXAM की तैयारी के लिए आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्लेटफॉर्म यूज़ कर सकते हैं। और मुझे तो लगता है कि जो सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, यानी कि आप यूट्यूब के थ्रू या फिर गूगल के थ्रू आप जितने भी स्टडी मटेरियल हैं, आप जितने भी टॉपिक चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हैं, आप यूट्यूब पर जाइए, आपको अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स मिलेंगे जो कि आपकी बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स की अच्छे से तैयारी कराते हैं। तो आज के इस मॉडर्न दौर में अगर देखा जाए तो यूट्यूब सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। मेरा खुद का मानना है कि यूट्यूब पर आपको ऐसे यूट्यूबर्स मिलेंगे आपके बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स से जुड़े हुए जितने भी कंसेप्ट हैं चैप्टर वाइज और स्टडी मटेरियल को प्रोवाइड कराते हैं, तो आप अपनी तैयारी यूट्यूब से भी अच्छे तरह से कर सकते हैं। बस आपको इतना डिसाइड करना है कि आपको किसकी लैंग्वेज अच्छे से समझ में आती है, आप किसके बातों को अच्छे से समझ सकते हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को याद रखिए और अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। मेरे इस सजेशन के अलावा आपके पास कोई और भी सजेशन है जिससे कि neet ki taiyari अच्छे से हो सकती है, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, ताकि जो neet ki taiyari करने वाले स्टूडेंट हैं उनकी तैयारी अच्छे से हो सके। इसके अलावा कोई अच्छी बुक है तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा। तो आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आने वाले दिनों में हमारे यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES पे आपको बायोलॉजी और केमिस्ट्री से जुड़े हुए वीडियो मिलेंगे, जो कि आपके NEET EXAM के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो इन सभी अच्छे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।